हेलो किसान भाइयों और बहनों, krishi gyan चैनल की एक नई कड़ी में आपका स्वागत है। किसान भाइयों और बहनों, मेटारिज़ियम एनिसोप्लिए एक उल्लेखनीय जीव है जो टिकाऊ कृषि में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये फंगस फसलों को हानिकारक कीटों से बचाने का एक प्राकृतिक और पर्यावरण अनुकूल तरीका प्रदान करता है। आज हम पता लगाएंगे कि रासायनिक कीटनाशकों के उपयोग को कम करते हुए फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए कृषि में मेटारिज़ियम एनिसोप्लिया का उपयोग कैसे किया जाता है। कृषि में एफिड्स, बीटल, ग्रब, जैसिड, दीमक, फल छेदक, leaf minors और नेमाटोड जैसे कीट फसलों पर कहर बरपा सकते हैं। ये कीट पैदावार कम कर सकते हैं और फसल को नुकसान पहुंचा सकते हैं, जिससे खाद्य उत्पादन प्रभावित हो सकता है। मेटारिज़ियम एनिसोप्लिए एक जैव कीटनाशक की तरह है। यह एक लाभकारी फंगस है जिसका उपयोग किसान फसल कीटों से निपटने के लिए कर सकते हैं। रासायनिक कीटनाशकों के विपरीत ये पर्यावरण, लाभकारी कीड़ों और मनुष्यों के लिए सुरक्षित है। मेटारिज़ियम एनिसोप्लिया को विभिन्न तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है। स्प्रे, फसलों पर फंगस युक्त घोल का छिड़काव कर सकते हैं। अट पाँच से सात ग्राम प्रति लीटर पानी और गुड़ मिलाकर तीन से चार बार पंद्रह दिन के अंतराल पर छिड़काव करें। मृदा ड्रेंच, इसे पानी के साथ मिलाकर मिट्टी में लगाया जा सकता है। एट टू किलोग्राम्स प्रति 400 लीटर पानी प्रति एकड़। मृदा उपचार एट वन से दो किलोग्राम प्रति 25 से 50 किलोग्राम एफ वाई एम में मिलाकर प्रति एकड़ इस्तेमाल करें। बीज कोटिंग, रोपण से पहले बीजों को मेटारिज़ियम से उपचारित करने से युवा पौधों को मिट्टी में रहने वाले कीटों से बचाने में मदद मिलती है। ये काम किस प्रकार करता है? जब मेटारिज़ियम कीटों के संपर्क में आता है तो यह उनके शरीर से चिपक जाता है। फिर यह कीट के बाह्य कंकाल, जिसे अंग्रेजी में एक्सोस्केलेटन बोलते हैं, में प्रवेश करता है। एक बार अंदर जाने पर फंगस कई गुना बढ़ जाता है और विषाक्त पदार्थों को छोड़ता है जो कीट को कमजोर करते हैं और अंततः मार देते हैं। मृत कीट फंगस के लिए पोषक तत्वों का स्रोत बन जाते हैं, जिससे इसकी वृद्धि को बढ़ावा मिलता है। मेटारिज़ियम एनिसोप्लिया के फायदे। पर्यावरण के अनुकूल, मेटारिज़ियम एनिसोप्लिया गैर लक्षित प्रजातियों को नुकसान नहीं पहुंचाता है या पर्यावरण को दूषित नहीं करता है। प्रतिरोधी प्रबंधन, ये कीट प्रतिरोध को प्रबंधित करने में मदद करता है क्योंकि कीटों में जैविक नियंत्रण विधियों के प्रति प्रतिरोध विकसित होने की संभावना कम होती है। लाभकारी कीड़ों के लिए सुरक्षित, रासायनिक कीटनाशकों के विपरीत ये परागणकों और अन्य लाभकारी कीड़ों को नुकसान नहीं पहुंचाता है। चुनौतियां। पर्यावरणीय कारक, मेटारिज़ियम की प्रभावशीलता आर्द्रता और तापमान जैसी पर्यावरणीय स्थितियों के आधार पर भिन्न हो सकती है।
सीमित स्पेक्ट्रम, ये सभी प्रकार के कीटों पर काम नहीं कर सकता है। ये सफ़ेद ग्रब, जैसिड, दीमक, फल छेदक और लीफ माइनर्स के लावा और प्यूपा चरणों के खिलाफ अधिक प्रभावी होता है। मेटारिज़ियम एनिसोप्लिए को आप नज़दीकी कृषि की दुकान से या फिर ऑनलाइन ऑर्डर देकर मंगवा सकते हैं। किसान भाइयों और बहनों, कृषि की दुनिया में मेटारिज़ियम एनिसोप्लिए फसल को नुकसान पहुंचाने वाले कीटों के खिलाफ एक प्राकृतिक सहयोगी है। कीट नियंत्रण के लिए इसका पर्यावरण अनुकूल दृष्टिकोण एक अधिक टिकाऊ और प्रचुर कृषि भविष्य की आशा प्रदान करता है, जहां हम पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना या खाद्य सुरक्षा से समझौता किए बिना अपनी फसलों की रक्षा कर सकते हैं। प्रकृति की शक्ति का उपयोग करके हम स्वस्थ फसलें और एक हरा भरा ग्रह विकसित कर सकते हैं। किसान भाइयों और बहनों, आशा करते हैं आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। किसान भाइयों और बहनों, वीडियो को लाइक करें, अपने किसान मित्रों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।